नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में गाइस। तो आज की वीडियो में हम करने वाले हैं सम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो कि इम्पोर्टेंट हैं COMPETITIVE EXAMS के लिए और AGNIVEER, आर्मी AGNIVEER के जो एग्ज़ाम जो लोग देने वाले हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से, SSC, GD, इन सब के लिए ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचा सकते हैं एग्जाम्स के अंदर। तो आज से हम एक नई सीरीज़ को शुरू करने जा रहे हैं। अगर आप लोगों का साथ और सपोर्ट हमें मिला तो डेफिनेटली हम इस सीरीज़ को लंबे आगे खींचेंगे और यहाँ पर हम GENERAL KNOWLEDGE के क्वेश्चंस, देन साइंस के क्वेश्चंस, मैथमेटिक्स, रीजनिंग, उन सभी टॉपिक्स को भी वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो चलिए आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ज़्यादा बातें ना करते हुए हम क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार से ये क्वेश्चन जो है ये है गाइस। तो चलिए, आपका क्वेश्चन नंबर वन जो है वो इस प्रकार है, who was the last Mughal ruler. पहले जो लास्ट मुगल रूलर थे वो कौन थे, उसके ऊपर ये क्वेश्चन है। ऑप्शंस हैं आपके पास बहादुर शाह जफर, अकबर, जहांगीर या औरंगजेब। बहादुर शाह जफर, अकबर या जहांगीर या औरंगजेब, इनमें से कौन जो है वो लास्ट मुगल रूलर था। ठीक है, that's a simple question guys. तो लास्ट मुगल रूलर कौन था उसके ऊपर ये क्वेश्चन है। तो आपका जो इसका आंसर हो जाएगा that is Bahadur Shah Zafar. Bahadur Shah Zafar जो थे वो लास्ट मुगल रूलर थे इसके इसमें। ठीक है गाइस, तो option A is the right answer, that is Bahadur Shah Zafar is the right answer. आगे चलते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। Badrinath is located on the banks of which river. ठीक है, बद्रीनाथ जो है वो किस नदी के किनारे पर है। ठीक है जी, बद्रीनाथ कौन सी नदी के किनारे पर है। और अगर ऑप्शंस की बात करें तो पहला ऑप्शन मिला है गोदावरी, तो क्या गोदावरी के किनारे पे है, कावेरी के है, अलकनंदा के है या फिर जमुना के है। चार ऑप्शन आपके पास हैं कि जो बद्रीनाथ जो है, बद्रीनाथ टेम्पल जो है वो कौन सी नदी के किनारे लोकेटेड है। सो इसका जो राइट आंसर है गाइस, इसकी हम बात करें तो जो आपका राइट आंसर इसका हो जाएगा that is option C Alaknanda. Alaknanda के किनारे इसको बनाया गया है और आगे चल के जो भागीरथी के साथ भी इसका संगम जो है ये होता है। ठीक है गाइस, तो आंसर इज अलकनंदा। ठीक है जी, अलकनंदा जो है इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज आपका तीसरा क्वेश्चन जो है, which is the red planet. कौन सा प्लेनेट है जिसको रेड प्लेनेट के नाम से जाना जाता है? ऐसा प्लेनेट जो कि लाल है, लाल लाल प्लेनेट के नाम से आप उसको जानते हो। गाइस हम बात करते हैं प्लेनेट के बारे में, तो रेड प्लेनेट कौन सा है इसको हम देखने वाले हैं। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे ऑप्शंस आपके पास हैं Mars, A option is Mars, B option is Venus, C option is Jupiter and your D option is Saturn.
तो कौन सा ऐसा प्लैनेट है जिसको रेड प्लैनेट के नाम से हम लोग जानते हैं? गाइस आप लोग भी वीडियो के साथ साथ में आप अपने आंसर्स को खुद भी देख सकते हो गाइस, इसके आंसर खुद देते जाइए और फिर देखिए आपका आंसर कितने सही होते हैं। तो चलिए गाइस इसका आंसर हम देखते हैं। तो इसका आंसर आपको जो मिलेगा that is Mars is your right answer. ठीक है जी, तो मार्स जो है वो रेड प्लैनेट के नाम से जाना जाता है। ठीक है जी, और आगे चलते हैं आपके next is Sriharikota is located, Sriharikota is located at, Sriharikota जो है वो कहाँ पे लोकेटेड है? ऑप्शन आपके पास है तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश या केरला। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा श्रीहरिकोटा कहाँ पे लोकेट है, तो आपका जो राइट आंसर है that is, देखिए इसका राइट आंसर आपको मिलेगा आंध्र प्रदेश। ठीक है जी, option second is your right answer that is Andhra Pradesh, इसका आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। ठीक है जी, Andhra Pradesh option C is its right answer. ठीक है जी, आइए बढ़ते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके गाइस, चलिए, Genghis Khan founded the, Genghis Khan ने आ, कौन सी डायनेस्टीज की खोज की थी? गेंगिस खान जो है वो कौन सी डायनेस्टीज की खोज की थी? Your option A is, option A आपके पास है Lodi dynasty, option B is Mongol empire, okay guys, and option C is Mughal empire और ऑप्शन डी मुगल एम्पायर या फिर मुगल एम्पायर। ठीक है जी, तो गाइस जो गेंगिस खान है ये किसके साथ लोकेटेड थे, किसके आ, कौन से एम्पायर के साथ इन्होंने खोज की? सो आइए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा गाइस। तो करते हैं इसके आंसर के बारे में। इसका आंसर गाइस हो जाएगा मंगोल एम्पायर। क्या आंसर हो जाएगा गाइस? मंगोल एम्पायर। ठीक है जी, मंगोल एम्पायर जो है इसका आंसर हो गया। ठीक है गाइस, आगे बढ़ते हैं। सो गेंगिस खान जो थे वो किसके साथ लोकेटेड थे? इसका आंसर आपको गाइस मिल चुका है, गेंगिस खान फाउंडेड the, किसकी फाउंडेड की? तो Mongol empire is the right answer. आगे बढ़ते हैं, how many commands, how many commands are there in in the Indian army? Indian army के अंदर कितनी कमांड्स हैं इसके बारे में उन्होंने बात करी की है कि इंडियन आर्मी जो है उसके अंदर कमांड्स कितनी होती हैं, पाँच होती हैं, चार होती हैं, छः होती हैं कि सात होती हैं। तो गाइस इसका राइट आंसर आपके पास हो जाएगा, what is the right answer? So you see the right answer is seven. आपका जो राइट आंसर है वो क्या है? D part which is seven. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। कौन सी सिटी जो है, कौन सी सिटी है उसको पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है? कौन सी सिटी है जिसको पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है? बहुत आसान क्वेश्चन है गाइस। ऑप्शन में है आपके पास बीकानेर, जैसलमेर, जमशेदपुर या फिर जयपुर। ठीक है गाइस, तो ऑप्शन आपके पास बीकानेर, जैसलमेर, जमशेदपुर या जयपुर। तो आपका राइट आंसर यहाँ पे जो हो जाएगा वो हो जाएगा जयपुर। क्वेश्चन नंबर सेवन है ना, जयपुर जो है वो राइट आंसर है इसका। कौन सी सिटी को पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है? जयपुर जाना, जयपुर को जाना जाता है और राजस्थान आ, पूरी स्टेट का नाम है। ठीक है जी, तो Jaipur, option D is your correct answer. आगे चलते हैं, who is known as Next question is who is known as grand old man of India? किनको grand old man of India के नाम से जाना जाता है? This question is from army AGNIVEER. कौन who is known as grand old man of India? तो ऑप्शन ए है लाला लाजपत राय, राज राजगोपालाचारी, दादाभाई नौरोजी, खान अब्दुल गफ्फर खान। तो किनको इस नाम से जाना जाता है? सो गाइस आइए देखते हैं इसका आंसर क्या हो जाएगा। इसका आंसर आपका हो जाएगा जी दादा भाई नौरोजी। सो आंसर इसका हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। क्वेश्चन नंबर एट का जो आंसर है that is your part C, Dadabhai Naoroji is the right answer. ठीक है गाइस, दादा भाई नौरोजी इसका राइट आंसर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है गाइस, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, इसको थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं। So guys here it is. चलिए next question, so what we get is, तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है who is second Indian to get Nobel prize. कौन से सेकंड इंडियन हैं जिनको नोबेल प्राइज मिला था? Who is second Indian to get Nobel prize? Who is second Indian to get Nobel prize? तो आपके पास ऑप्शन है Rabindranath Tagore, C V Raman, Kailash Satyarthi, option D Har Gobind Khorana. ठीक है गाइस, तो सेकंड इंडियन कौन थे जिनको नोबेल प्राइज मिला था? गाइस नोबेल प्राइज के बारे में बात करें तो पहला जो मिला था, जो पहला नोबेल प्राइज मिला था, फर्स्ट नोबेल प्राइज, वो मिला था रविंद्रनाथ टैगोर जी को, और जो सेकंड मिला था वो मिला था सी वी रमन जी को। ठीक है गाइस, इसका आंसर आपका हो जाएगा सेकंड, कौन सा हो जाएगा जी? C V Raman. C V Raman को आपको मिला था प्राइज सेकंड, सेकंड प्राइज गाइस इसको इनको मिला था, इस बात को आप याद रखिए। सेकंड प्राइज मिला था इनको, सेकंड इनको मिला था सेकंड। ओके गाइस, और अगर फर्स्ट की बात करो, फर्स्ट, फर्स्ट किनको मिला, तो इसको आप याद रखिएगा, फर्स्ट जो है, जो फर्स्ट मिला रविंद्रनाथ टैगोर जी को, रविंद्रनाथ टैगोर जी को मिला था गाइस। ठीक है गाइस, तो इस बात से आपको या, इनको याद रखिएगा, जो पहला नोबेल प्राइज मिला था वो रविंद्रनाथ टैगोर जी को मिला था। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है गाइस, आगे बढ़ते हैं। The highest peace time gallantry award medal is, ठीक है, तो पीस टाइम गैलेंट्री अवार्ड सबसे बड़ा कौन सा है? कीर्ति चक्र, परमवीर चक्र, शौर्य चक्र या अशोक चक्र। ठीक है गाइस, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा अशोक चक्र। ठीक है जी, अशोक चक्र जो है वो highest peace time gallantry award या मेडल है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। Where is the headquarter of World Bank? जो वर्ल्ड बैंक है इनका हेडक्वार्टर कहाँ है? Where is the headquarter of the World Bank? This is the question. Option में है लंदन, पेरिस, न्यूयॉर्क और वाशिंगटन।
ठीक है गाइस, ये आपके पास ऑप्शन हैं लंदन, पेरिस, न्यूयॉर्क या वाशिंगटन। उसका आंसर आपके पास हो जाएगा ऑप्शन डी वाशिंगटन। ठीक है जी, वाशिंगटन जो है वो इनका राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कुछ इस प्रकार है। ठीक है गाइस, क्या है, which in which year was Razia Sultan dethroned. Razia Sultan जो थे है ना, दिल्ली के दिल, दिल्ली पे इनका जो सल्तनत थी दिल्ली की, तो इनको कौन सी सन के अंदर, कौन सी ईयर के अंदर रजिया सुल्तान को इनके राज से, इनके डी थ्रोन, इनके ताज से हटा दिया गया था। ठीक है जी, तो कौन सा इसका ऑप्शन है, इसका ऑप्शन आपका जो आंसर है that is you get is आपका जो आंसर इसका हो जाएगा दैट ईयर में रजिया सुल्तान को डी थ्रोन किया गया था, दिल्ली की सल्तनत से उनको हटा दिया गया था। तो इसके ऑप्शन आ गए 1240, 1245, 1249, 1243। तो आपका आंसर जो है वो option B is the right answer, that is बारह सौ पैंतालीस जो है वो उसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Where is Jim Corbett National Park located? जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है ये कहाँ पर है? This is very important guys. Jim Corbett National Park कहाँ पे है? तो यहाँ पे मैं स्पेशली घूम के भी आया हूँ इस नेशनल पार्क के अंदर, बहुत ज़बरदस्त नेशनल पार्क है। तो ऑप्शन में आते आपके पास आ गया उत्तर प्रदेश, आगे आता है उत्तराखंड, छत्तीसगढ़ या झारखंड। गाइस जहाँ पे मैं होके आया हूँ, this is really very beautiful place to be there. और उसका आंसर जो आपके पास हो जाएगा दैट इज उत्तराखंड, क्योंकि उत्तराखंड के अंदर ही ये है। तो आपको जो इसका आंसर मिलेगा दैट इज उत्तराखंड। ठीक है गाइस, उत्तराखंड ऑप्शन बी। तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क के बारे में बात करेंगे तो उत्तराखंड जो है उसका राइट आंसर। आगे बात करते हैं, which city of the China is most affected by corona virus. ठीक है जी, कौन सी सिटी थी इंडिया चाइना की, वो कौन सी सिटी थी जो कि कोरोना से बहुत ज़्यादा अफेक्टेड थी कोरोना वायरस से? वुहान, बीजिंग, शंघाई या शेंजन। ठीक है गाइस, आपके पास ऑप्शन है वुहान, बीजिंग, शंघाई या शेंजन। तो इसका आपको जो आंसर मिलेगा दैट इज ऑब्वियसली सबको पता ही होगा, वुहान। इसका आंसर जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, Wuhan is the right answer. ठीक है, next question is what is the full form of GST. GST जो है उसकी फुल फॉर्म क्या है? This is the question. तो what is the full form of GST? तो आपके पास ऑप्शन ए है goods and services tax, goods sale tax, goods and sweet tax, goods and server tax. ठीक है गाइस, तो गाइस इस तरीके के क्वेश्चंस में क्या होता है, ज़्यादातर हमको पता होता है कि जीएसटी जो है गुड्स एंड सर्विस टैक्स होती है, बट क्योंकि हम बहुत ज़्यादा प्रेशर में होते हैं उस एग्जाम के, तो ऑफन हम क्या करते हैं goods and S E R तक पढ़ते हैं। देखो वी तक तो ये सेम है ना, ये वाला वर्ड पूरा, और टैक्स तो सेम है ही, सिर्फ दो वर्ड्स का है, तो जल्दी में ये चीज़ें गलत हो जाती हैं। तो जब भी एग्जाम्स को देखिएगा बहुत आराम से ध्यान से बिना प्रेशर लिए करना, ठीक है जी, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आराम से क्वेश्चन पेपर को देखिएगा गाइस। जबकि क्वेश्चन पेपर आपके हाथ में आए, इस तरीके के जो होते हैं यहाँ पे ऑलमोस्ट आपको सेम सेम चीज़ें लगी, बहुत ध्यान से पढ़ के कीजिएगा। बहुत बार स्टूडेंट जो है इस चीज़ में गलती करके आए हैं, इवन हमने भी जब एग्जाम्स दिए थे तो ये गलती हमसे भी हुई थी, ठीक है गाइस। तो बड़े ध्यान से देखिए, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, तो यही इसका आंसर होता है guys. Option A is the right answer of this. So what you get is option is option A is the right answer. Okay guys, so आज की वीडियो में इतना ही गाइस, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर ये वीडियो अच्छी लगी, thanks for watching, please like share and comment. Like कीजिए, शेयर कीजिए और डू कमेंट्स, कमेंट्स कीजिए कि हम इसको और किस तरीके से बेहतर बनाएं, इसमें आपको और क्या चाहिए, है ना, किस तरीके से आपको और क्या इसमें और बेहतर कर सकते हैं। और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के साथ और सपोर्ट के साथ ही हम इसको और ग्रो करेंगे और आप लोगों के लिए इस तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेके आएंगे जो आपके एग्जामिनेशन के अंदर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। और आ, आप जो बेल आइकन बना है साइड पे उसको भी हिट कर दीजिएगा, ताकि हमारे आने वाली नेक्स्ट जितनी भी वीडियोस हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं गाइज, मिलते हैं इसके सेकंड पार्ट के अंदर, इसी सीरीज़ के कंटिन्यूटी के सेकंड पार्ट के अंदर। टिल then good bye, जय हिंद, शबाश।